खरगोन पुलिस ने दो अलग अलग मामलों में कार्यवाही कर दो हथियार तस्करों को गिरफ्तार कर इनके कब्जे से 23 अवैध हथियारों का जखीरा बरामद किया है, जबकि दो आरोपी फरार हैं।
बुधवार शाम करीब 7 बजे कंट्रोल रूम में मामले का खुलासा करते हुए एसपी धर्मवीर सिंह ने बताया कि गोगावां थाना क्षेत्र में अवैध हथियार बिक्री की सूचना मिली थी, जिसके आधार पर मौके पर टीम भेजी गई। दो सिकलीगर अपाचे मोटरसाइकिल से गढ़ी मेन रोड तरफ ग्राम दसनावल पर पहुंचे थे, जहां पुलिस ने उन्हें रोका, जिस पर बाइक पर सवार निर्मल पिता अमर सिंह सिकलीगर निवासी ग्राम पचोरा थाना खकनार जिला बुरहानपुर को पकड़ा गया, जबकि बाइक पर सवार दूसरा व्यक्ति भाग निकला। निर्मल ने बताया कि भागने वाले युवक का नाम उपकार पिता वीरपाल सिंह निवासी सिंगुन है। निर्मल सिंह की तलाशी लेने पर उसके पास से 18 नग अवैध पिस्टल मिली। इसी तरह 16 अक्टूबर को दसनावल फाटा के पास एक कार में सवार सिकलीगर तनमन सिंह निवासी सिंगुन को 5 देसी पिस्टल के साथ गिरफ्तार किया गया है। Bureau report Khargone.
का दुरुपयोग ना हो, इसके लिए हमारी टीमें लगातार काम कर रही हैं। Additional SP rural Shri Manohar, SDOP Bhikangaon और थाना प्रभारी गोगावां की टीम को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि सिगनूर जो कई प्रकार से पहले भी इस प्रकार की इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहा है, सिगनूर का एक व्यक्ति सिगनूर का जो आरोपी है तनमन सिंह, वो अवैध हथियारों की स्मगलिंग में लिप्त है। तो इन्फॉर्मेशन के आधार पर तनमन को गिरफ्तार किया गया। वो चार पहिया वाहन में 5 पिस्टल के साथ पकड़ा गया। वो कार उसने किराए से ली थी और ये अन्य ज़िले में ले जाके सप्लाई करने वाला था। इसी इन्वेस्टिगेशन में फर्दर जो लिंक मिली, उस लिंक के आधार पर आज जो गिरफ्तारी हुई वो निर्मल है। निर्मल सिंह बेसिकली बुरहानपुर का रहने वाला है और बुरहानपुर से इलीगल आर्म्स की खेप लेने के लिए ये सिगनूर आया हुआ था और इसके साथ में सिगनूर का एक प्रमुख आरोपी उपकार सिंह है, वो भी था। पुलिस की टीम ने जब रेड की तो उपकार तो भागने में सफल हुआ है, लेकिन इसकी कस्टडी से उपकार की गाड़ी जब्त की गई है और उसमें 18 पिस्टल जब्त हुई है। इसका ओवरऑल इस पूरे ऑपरेशन में 23 अवैध हथियार जब्त हुए हैं। इनकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन और लिंकेजेस सामने आएंगे, जिसके आधार पर मुझे लगता है और भी कार्रवाई हम लोग करेंगे।
सर, हम देखा जाता है कि विधानसभा चुनाव में और हथियारों की तस्करी बढ़ जाती है, क्या इससे जोड़ के देखा जाता है?
देखिए, इलेक्शंस की तैयारियों में हम लोग लगातार सभी प्रकार के क्रिमिनल्स जो हैं उनकी मॉनिटरिंग बढ़ाते हैं, उनकी लगातार हम लोग ट्रैकिंग करते हैं। पहले भी पूरे साल में हम लोगों ने कार्रवाई की है। इस अभियान से पहले लगभग 212 अवैध हथियार हम लोग जब्त किए हैं। <clears throat> ये कुछ जो पॉकेट्स हैं, इन पॉकेट्स में इलीगल आर्म्स की जो शिकायतें हैं उस पर लगातार हमने कार्रवाई की। हमने एनएसए की कार्रवाई भी, एक अजय सिंह जो इस प्रकार की गतिविधियों में लिप्त था उसको एनएसए में कार्रवाई की गई है। उसके अलावा इनके जो अवैध अतिक्रमण थे उन पर भी कार्रवाई की गई है और जो उनकी फैक्ट्रियां हैं वो भी हमने मेटल डिटेक्टर के माध्यम से डिटेक्ट की है। इस पर लगातार हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं जिससे इलेक्शंस में इस प्रकार के इलीगल आर्म्स का उपयोग ना हो पाए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।